हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-11th Chemistry में Chapter-3 स्टार्ट कर रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम है तत्वों का वर्गीकरण एवं गुणों में आवर्तिता। मतलब इस चैप्टर में आप लोग एलिमेंट्स के बारे में पूरा पढ़ेंगे, S block, P block, D block और एफ ब्लॉक के तत्वों के बारे में उनका इतिहास समझेंगे, पूरा मेंडलीफ का आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी पूरा आप बेसिक से पढ़ेंगे बच्चों, जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारा इंपॉर्टेंट रहेगा। साथ में इस चैप्टर से आगे चलकर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके पहले हमने जो भी वीडियो प्रोवाइड किया है वो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों आज का टॉपिक डोबेराइनर का त्रिक सिद्धांत। वैसे भी तत्वों का वर्गीकरण चैप्टर का नाम ही है, तो स्टार्टिंग कहाँ से होगा चैप्टर बच्चों? तत्वों के वर्गीकरण से ही। देखो पहले अव्यवस्थित थे जितने भी तत्व थे स्टार्टिंग में, जब 1800 की बात है, 19वीं सदी की बात है, उस समय तो पूरे तत्वों की खोज भी नहीं हुई थी। तो फिर तत्वों का वर्गीकरण यहाँ पर थोड़ा सा किन तत्वों को कहाँ रखा जाए, तो ये सबसे बड़ा असमंजस था। तो सबसे पहले जैसे डोबेराइनर का त्रिक सिद्धांत पढ़ते हो कि 1817 की बात है, ये डोबेराइनर ने अपना त्रिक नियम दिया, तीन तीन तत्वों को व्यवस्थित किया, जो कि बाद में असफल रहा, क्योंकि भाई इस नियम से हम सारी चीज व्याख्या नहीं कर सकते हैं। आजकल जो चल रहा है वो आधुनिक आवर्त सारणी के आधार पर चल रहा है। इसके पहले लेवोजियर साहब ने भी तत्वों को धातु और अधातु के आधार पर वर्गीकरण किया था कि कुछ धातु तत्वों को अलग रखा और कुछ अधातु तत्वों को अलग रखा, लेकिन वह केवल धातु अधातु के रूप में आधार देता था, मतलब उसका महत्व समझ में आता था, बाकी किसी भी चीज का अध्ययन उसके माध्यम से हम नहीं कर सकते थे। इसलिए फिर आगे हमारे अठारह सौ सत्रह में डोबेराइनर ने तीन तीन तत्वों को व्यवस्थित किया और तीन तीन तत्वों को इस प्रकार से व्यवस्थित किया कि यदि हम दो तत्वों का जो परमाणु भार है उसका औसत निकालते हैं तो बीच वाले तत्वों का परमाणु भार प्राप्त हो जाता है। सन 1817 में जर्मन रसायनज्ञ जे डब्ल्यू डोबेराइनर ने तीन तीन तत्वों को समूहों में वर्गीकृत किया और बताया कि मध्य वाले तत्वों का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का लगभग औसत होता है। त्रिक सिद्धांत का मतलब है तीन तीन तत्वों को व्यवस्थित करना। डोबेराइनर ने तीन तीन तत्वों को व्यवस्थित किया और सीधा बताया कि भाई साहब जो बीच वाले तत्वों का परमाणु भार है अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का औसत होता है। एग्जाम्पल के तौर पर उन्होंने जैसे सबसे पहला लिया लिथियम, ठीक है, और सोडियम और बच्चों पोटेशियम। जो लिथियम का परमाणु भार क्या है, 7 होता है और पोटेशियम का होता है 39।
दोनों को जोड़ा जाए तो आपका छियालीस आता है, यानी सात और उनतालीस, और औसत निकालेंगे, दो का भाग करेंगे तो ये आपका छियालीस बटा दो आएगा, जो कि बच्चों तेईस आएगा। तो तेईस यानी बीच वाले तत्वों का जो परमाणु भार है अन्य दो तत्वों का जो है परमाणु भार का औसत होता है। यही आपके डोबेराइनर का त्रिक सिद्धांत है। कुछ है नहीं, एग्जाम में दो नंबर पूछेगा, आसानी से बता देना आप लोग। जैसे आप एक एग्जाम्पल ले लो कैल्शियम, कैल्शियम का परमाणु भार होता है बच्चों चालीस। इसके बाद हम बेरियम की बात करते हैं, बेरियम की बात करते हैं, लगभग लगभग आता है, है ना। बेरियम का आ जाएगा आपका एक सौ सैंतीस होता है। इन दोनों को जोड़ दो, मतलब आपका हो जाएगा चालीस और एक सौ सैंतीस डिवाइड बाय टू, तो भाई इसको जोड़ोगे चार तीन सात, मतलब एक सौ सतहत्तर बटा दो, दो का भाग दोगे बच्चों दो अट्ठे सोलह और दो अट्ठे सोलह, तो जो आपका कैल्शियम और इसके बीच स्ट्रांसियम, ये स्ट्रांसियम है, बेरियम का होता है बी ए, मतलब बीच वाले तत्वों का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का लगभग औसत होता है, क्योंकि ये अठासी दशमलव पाँच आएगा तो लगभग क्या हो जाता है, औसत होता है, सिंपल है। यहाँ पर क्लियर हुआ आपका डोबेराइनर का त्रिक नियम कि भाई तीन तीन तत्वों को समूह में वर्गीकृत किया और फिर बताया कि मध्य वाले तत्वों का परमाणु भार अन्य दो तत्वों के परमाणु भार का लगभग औसत होता है, और एग्जाम्पल के तौर पे दो एग्जाम्पल आप लिख ही सकते हैं। इसके बाद बच्चों आपका आएगा न्यूलैंड का अष्टक नियम, फिर लोथर मेयर की व्यवस्था जो कि एग्जाम में कभी नहीं पूछा जाता, तो दो लोथर मेयर से हम कभी पढ़ेंगे ही नहीं। लोथर मेयर का न्यूलैंड का अष्टक नियम आपको करा देंगे। मेंडलीफ की आवर्त सारणी, तो भाई लंबे लंबे क्लासेस चलेंगे इनके, छोटे मोटे क्लास में होना ही नहीं है, है ना। आधुनिक आवर्त सारणी ये भी लंबा क्लास चलेगा, पूरा डीप में चलेगा। बस चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और बच्चों यदि आप इसका नोट्स चाहिए आपको, यानी इलेवेंथ क्लास के केमिस्ट्री का नोट्स चाहिए, तो कंटेक्ट नंबर आप मेरा नोट कर सकते हैं nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर है, इस पे आप कांटेक्ट करके नोट्स ले सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।